नमस्कार दोस्तों, 100 Live Intraday classes के डे एट में आपका स्वागत है और आज हमको हुआ है नौ सौ छियालीस रुपये का Profit और आज का Profit जोड़ने के बाद हमारा टोटल Profit बढ़कर हो गया है ग्यारह हज़ार नौ सौ पचास रुपये। अब जैसा कि आप शीट में देख सकते हैं कि अभी हम बहुत ही छोटे-छोटे Profit अर्न कर रहे हैं। उसका रीज़न ये है कि हम केवल पचास से पचपन हज़ार रुपये की कैपिटल के साथ ट्रेड कर रहे हैं और बहुत ज़रूरी है आपके लिए भी कि जब आप intraday के शुरुआती फेज में मार्केट को सीख रहे हो तो कम कैपिटल के साथ ही यहाँ पर intraday को सीखिए। देखिए दोस्तों, जब आप intraday को अच्छी तरह से मास्टर कर लेंगे ना तो इन्हीं स्ट्रेटजीज़ को बड़ी कैपिटल के साथ अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत ही बड़े-बड़े Profit के स्क्रीनशॉट दिखाई देंगे। लेकिन बहुत ज़रूरी है कि शुरुआती दौर में अपने रिस्क को कम करके रखा जाए। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आप सभी से वादा किया था कि अपने लिए गए ट्रेड्स में से किसी एक ट्रेड की लाइव वीडियो डेली आपके साथ शेयर करूंगा, जिससे कि आप intraday की बारीकियों को सीख सकें और intraday को मास्टर कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लाइव वीडियो को। तो देखिए, समय लगभग ग्यारह बज के तेरह मिनट हो रहे हैं और बामन लॉरी शेयर में हमको intraday की अब एक अपॉर्चुनिटी दिखाई दी है। पाँच मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट मैंने स्क्रीन पे लगा रखा है, ठीक है। तो चलिए हम इसमें अपनी फटाफट से पोजीशन बनाते हैं और फिर देखते हैं कि इसमें हमें Profit हुआ है, लॉस हुआ है। और पोजीशन बनाने का logic, target, Stop loss सब कुछ आपके साथ शेयर करूंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए फटाफट से हम इसमें अपनी पोजीशन बनाते हैं और हम एक हज़ार शेयर बाय कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने बामन लॉरी के एक हज़ार शेयर बाय कर लिए हैं। एक सौ उनचास रुपये चौंसठ पैसे हमारा बाइंग एवरेज है और पाँच मिनट टाइम फ्रेम का हमने चार्ट लगा लिया है। और बाइंग करने के बाद स्टॉक अभी हमारे बाइंग लेवल के आसपास ही कंसोलिडेट कर रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे Stop loss सेट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा Stop loss रहेगा एक सौ अड़तालीस रुपये पचानवे पैसे का, ठीक है। और ये Stop loss मैंने कैसे निकाला ये मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊँगा। तो यहाँ पे लगभग हमें सात सौ रुपये का रिस्क है। अगर ये ट्रेड हमारे अगेंस्ट जाता है तो हमें सात सौ रुपये का लगभग लॉस हो जाएगा। और अगर target की बात करें तो हम यहाँ पे मिनिमम वन इस टू वन तो लेंगे ही, क्योंकि सात सौ रुपये हमारा लॉस है तो कम से कम सात सौ रुपये का Profit तो हमें चाहिए ही चाहिए। और उससे थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाए, वन इस टू टू मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब हम यहाँ पे target की बात कर लेते हैं। तो हमारा पहला target यहाँ पे निकल के आ रहा है एक सौ पचास रुपये पिछहत्तर पैसे के आसपास। सेकंड target हमारा निकल के आ रहा है एक सौ इक्यावन रुपये चालीस पैसे के आसपास। और थर्ड target हमारा निकल के आ रहा है एक सौ बावन रुपये पचास पैसे के आसपास, अगर स्टॉक वहाँ तक जाता है तो।
तो देखिए अभी स्टॉक हमारे बाइंग लेवल के आसपास ही कंसोलिडेट कर रहा है और वहीं पे ट्रेड कर रहा है। अच्छा दोस्तों, इस ट्रेड को बनाने के पीछे लॉजिक क्या है, क्या साइकोलॉजी मैंने यहाँ पे रीड करी, क्या लॉजिक मैंने यहाँ पे देखा कि मैंने यहाँ पे अपनी बाइंग की पोजीशन बताई है, ये सभी चीज़ें मैं आपके साथ वीडियो के एंड में शेयर करूँगा, फुल डिटेल में शेयर करूँगा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो की जान जो है इस ट्रेड को लेने की साइकोलॉजी और इसके पीछे का रीज़न ही है। तो अगर आप आधा अधूरा वीडियो देख के भाग जाएंगे तो आपको साइकोलॉजी समझ में नहीं आएगी, तो अल्टीमेटली वीडियो देखने का आपका कोई फ़ायदा नहीं है। तो आप भी अगर intraday में Profitable होना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा कि इस ट्रेड को लेने के पीछे का क्या रीज़न था, क्या साइकोलॉजी मैंने रीड करी, क्या चीज़ देखी जो मैंने यहाँ पे अपनी पोजीशन बनाई। तो देखिए फाइनली कुछ कंसोलिडेशन दिखाने के बाद स्टॉक ने ऊपर की तरफ निकलना स्टार्ट कर दिया है और अभी एक सौ पचास रुपये दस पैसे का भाव चल रहा है और स्टॉक हमारे पहले target की तरफ बढ़ रहा है जो कि एक सौ पचास रुपये पिछहत्तर अस्सी पैसे के आसपास। तो अभी इस ट्रेड में हमें पाँच सौ रुपये के आसपास Profit हो रहा है और एक सौ पचास रुपये पंद्रह पैसे के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अब पंद्रह मिनट का चार्ट हमने लगा लिया है और स्टॉक बहुत तेज़ी से हमारे पहले target की तरफ बढ़ रहा है और यहाँ पे ऊपर से एक रेजिस्टेंस की लाइन भी आ रही है पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे और प्राइस उसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल रहा है। देखिए अगर प्राइस इसी मोमेंटम में सेकंड target की तरफ जाएगा तो हम वहाँ पे सेकंड target, थर्ड target के लिए भी जा सकते हैं। और स्टॉक ने फाइनली एक सौ पचास रुपये पचानवे पैसे का भी हाई लगा दिया है और ग्यारह सौ रुपये का हमको लगभग Profit हो रहा है और स्टॉक एक सौ पचास रुपये सत्तर पैसे के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। तो देखिए पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में प्राइस ने इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करने के बाद अब ये फिर से नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, और एक सौ पचास रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो फाइनली ये इस रेजिस्टेंस लाइन के नीचे आके ट्रेड कर रहा है। तो हम यहाँ पे पाँच मिनट की कैंडल क्लोज होने का वेट करते हैं और उसके बाद ही हम यहाँ पे डिसाइड करेंगे कि हमें सेकंड target के लिए जाना है या नहीं जाना है। तो अभी हमें बारह तेरह सौ रुपये का Profit स्क्रीन पे दिखाई दिया था जब स्टॉक ने एक सौ पचास रुपये पचानवे पैसे का हाई लगाया था, ठीक है। अगर स्टॉक इसी फ्लो में सेकंड target को अचीव कर लेता है तो बहुत अच्छा होगा हमारे लिए, वहाँ पे हम Profit बुक कर लेंगे। लेकिन अगर स्टॉक यहाँ पे कंसोलिडेट करने लग गया तो उस केस में हम यहाँ पे प्राइस एक्शन को देखेंगे कि स्टॉक किस तरह का प्राइस एक्शन बनाता है और फिर उसी के अकॉर्डिंग हम डिसीज़न लेंगे। तो देखिए ये पाँच मिनट में कैंडल एक सौ पचास रुपये पैंतालीस पैसे पे ट्रेड कर रही है रेजिस्टेंस लाइन के ठीक नीचे।
और प्राइस ने रेजिस्टेंस लाइन के नीचे ही क्लोजिंग दे दी है और अब ये कैंडल इसके नीचे ही ट्रेड कर रही है। और देखिए कुछ समय बीत जाने के बाद भी प्राइस इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक नहीं कर पा रहा है और उसके नीचे ही कंसोलिडेट कर रहा है। तो यहाँ पे ये प्रोबेबिलिटी बन रहा है कि ये प्राइस इस ट्रेंड लाइन के नीचे ही कंसोलिडेट करके इसको ब्रेक करेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई है। तो हम सेकंड target के लिए वेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से ये प्राइस एक्शन बना के नीचे घूम भी सकता है। तो अगर ये नीचे घूमेगा तो हम यहाँ से कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों समय लगभग एक बज के सात मिनट हो रहे हैं और हमने इस स्टॉक में ग्यारह बज के तेरह मिनट के आसपास पोजीशन बनाई थी, तो लगभग दो घंटे हमें इस ट्रेड में हो गए हैं। लेकिन स्टॉक ना तो नीचे जा रहा है ना ही ऊपर जा रहा है, ठीक है, उसी लेवल के आसपास कंसोलिडेट कर रहा है। तो intraday में दो घंटे से ज़्यादा पोजीशन बन चुकी है, तो अब हम यहाँ पे ज़्यादा वेट नहीं करेंगे और इसी लेवल पे अपना Profit target बुक कर लेंगे, क्योंकि देखिए स्टॉक हो सकता है कि यहाँ से घूम भी जाए और हमारा Profit लॉस में कन्वर्ट हो जाए, तो हम ज़्यादा लालच नहीं करेंगे। तो देखिए एक सौ पचास रुपये पचास पैसे के भाव पे हमने अपना ऑर्डर बिकने के लिए लगा दिया है। कुछ क्वांटिटी बिक भी गई है और इस भाव पे बिकने के बाद हमें इस ट्रेड में लगभग साढ़े आठ सौ रुपये का Profit हो जाएगा, यानी कि वन इस टू वन से थोड़ा सा ज़्यादा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको इस ट्रेड को लेने का लॉजिक समझा देता हूँ। इसके लिए मैंने पाँच मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लिया है और आप देखिए ये जोन यहाँ से लेके इस जोन को देखिए, यहाँ पे प्राइस ने एक रेंज में कंसोलिडेट किया 25 तारीख को, यानी कि फ्राइडे के सेशन में पूरे दिन स्टॉक ने इस जोन में कंसोलिडेट किया। ये लेवल ऊपर का था एक सौ उनचास रुपये अस्सी पैसे और ये लेवल नीचे का था एक सौ उनचास रुपये पाँच पैसे, यानी एक सौ उनचास रुपये के आसपास। ठीक है, अब फ्राइडे की क्लोजिंग को आप देखिए, फ्राइडे को स्टॉक जो है इस लेवल को ब्रेक करके इस लेवल के नीचे यहाँ पे फाइनल क्लोजिंग देता है, यानी कि क्लोजिंग कैंडल इस रेंज को ब्रेक करके नीचे की तरफ क्लोजिंग दे देती है। ठीक है, आज सुबह सुबह क्या होता है, आज सुबह सुबह स्टॉक इस रेंज के ऊपर खुलता है, यानी कि यहाँ पे जिन्होंने भी अपने माल को बेचा होगा या जिन्होंने भी शॉर्ट की पोजीशन बनाई होगी, ठीक है, तो स्टॉक गैप डाउन ओपन होता है ठीक इस रेंज के ऊपर। तो यहाँ पे बुल्स क्या करते हैं, बुल्स या जो भी बायर होंगे उन्होंने अपनी पोजीशन यहाँ पे बाइंग में बनाई होगी और फाइनली उसके बाद होता है क्या है कि स्टॉक धीरे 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 करके नीचे जाता है, फिर ऊपर जाता है और फाइनली इस कैंडल के साथ इस लेवल को ब्रेक कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी बुल्स थे उनका Stop loss हिट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे उनका Stop loss कट गया। इस वॉल्यूम कैंडल पे आप देख भी सकते हैं कि यहाँ पे वॉल्यूम कितने ज़्यादा आए हैं। ठीक है, ये मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे एक मिनट, ये देखिए, ये जो Stop loss हिट करने वाली कैंडल है, यहाँ पे वॉल्यूम को ज़रा देखिए, वॉल्यूम एकदम से सडनली रेड में बढ़ गए हैं, यानी कि यहाँ पे जितने भी कमज़ोर बुल्स होंगे उनका Stop loss ऑपरेटर ने खा लिया। लेकिन उसके बाद तुरंत प्राइस ऊपर चला गया और इस रेंज में ही क्लोजिंग कर देता। और फाइनली देखिए थोड़ा सा कंसोलिडेट करने के बाद, यहाँ से थोड़ा सा कंसोलिडेट करने के बाद इस रेंज से ऊपर निकलने की कोशिश करता और यहाँ पे वॉल्यूम देखिए। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहीं पे इस स्टॉक को ट्रेड कर ट्रैक कर लिया था कि भाई यहाँ पे Stop loss हिट हो गए हैं, बुल्स की पोजीशन कट गई है, बियर्स ने यहाँ पे पोजीशन बनाई थी तो उनके Stop loss सुबह ही ले लिए गए हैं। अब स्टॉक फाइनली अगर इस रेंज को ब्रेक करेगा तो ऊपर की साइड निकलेगा। और देखिए इस कैंडल में इस स्टॉक ने इस रेंज को ब्रेक किया और यहीं पे मैंने ठीक अपनी पोजीशन बनाई थी। और उसके बाद देखिए अगली ही दो तीन कैंडल में हमारा पहला target आ जाता है और स्टॉक थोड़ा सा नीचे कंसोलिडेट करके फाइनली ऊपर की तरफ निकलता है। तो हमने यहाँ पे एक सौ पचास रुपये पचपन पैसे पचास पैसे के आसपास अपना Profit बुक किया था, तो यहाँ पे हमको Profit हुआ था साढ़े आठ सौ रुपये के आसपास। तो दोस्तों ये था इस ट्रेड को लेने का लॉजिक। आशा करता हूँ कि आपको ये स्ट्रेटजी और वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और आपके कोई अगर सुझाव हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर सुझाव आप दे सकते हैं। Thank you दोस्तों।